दोस्तों, क्या आप बार बार हाथ धुलते हो? क्या आपको हर चीज़ को एक फिक्स ऑर्डर में रखने की आदत है? क्या आप बार बार हर चीज़ को रीचेक करते हो? किसी काम को बार बार रिपीट करते हो? या अपने आदरणीय व्यक्तियों को लेकर आपके मन में बुरे विचार आ जाते हैं बिना आपकी इच्छा के? अगर हाँ तो दोस्तों इस वीडियो को अंत तक देखना, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए ही है। हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Moral Vishva में। दोस्तों, क्या आप किसी काम को बार बार रिपीट करते हो? क्या आपको गंदगी से बहुत ही ज़्यादा परहेज है? या आप हर बार हर चीज़ को लेकर एक नए नए पैटर्न बनाते रहते हो अपने दिमाग में, यानी हर चीज़ों को अपने हिसाब से अरेंज करते रहते हो, या फिर आपको किसी काम को बार बार रिपीट करने की आदत है? तो ये एक Psychological Disorder है जिसका नाम है OCD. OCD यानी Obsessive Compulsive Disorder. दोस्तों, ये एक ऐसी समस्या है जिसमें इंसान ऑब्सेस्ड रहता है और जो ऑब्सेशन उसके मन में होता है उसका कंपल्सन होता रहता है। अगर सरल भाषा में कहें तो आपके मन में एक विचार आता है डर के साथ, फिर आपका मन उसी को बार बार उसका कंपल्सन करता रहता है, मतलब वही चीज़ बार बार रिपीट होता रहता है। दोस्तों, OCD एक ऐसी समस्या है जिसमें इंसान पूरी तरीके से डिप्रेस्ड हो जाता है। इंसान को समझ में नहीं आता कि उसके साथ हो क्या रहा है, उसे पता भी नहीं चलता है कि उसके साथ ये जो हो रहा है ये आखिर है क्या, ये कोई डिसऑर्डर है या उसके अंदर की ये फीलिंग है। दोस्तों, ये एक ऐसी समस्या है जिसमें इंसान पूरी तरीके से अपसेट हो जाता है। वो किससे क्या कहे, किससे अपनी फीलिंग शेयर करे, वो समझ नहीं पाता है कि वो क्या करे, उसके साथ हो क्या रहा है। इसमें इंसान अपने विचारों को लेकर ही बहुत ज़्यादा परेशान रहता है। बहुत ही ज़्यादा से मेरा मतलब है बहुत ही ज़्यादा। इंसान का जीवन जीते जी नर्क बन जाता है। उसे समझ में नहीं आता है कि वो क्या करे, कैसे अपने इन ऑब्सेशंस को दूर करे, कैसे अपने इन विचारों से वो बचे। दोस्तों, वैसे तो OCD हम लोगों को अलग-अलग प्रकार से महसूस होती है, पर साइकोलॉजिकली इसे चार भागों में बांटा गया है। इनमें से सबसे पहला है कंटामिनेशन OCD, यानी इसमें होता क्या है कि इंसान बहुत ही ज़्यादा सफाई करने लगता है, बहुत ही ज़्यादा हाइजीनिक हो जाता है। वैसे सफाई करना एक अच्छी बात है, हमें हाइजीन रहना चाहिए, पर इसमें क्या होता है उसकी बहुत ही ज़्यादा अधिकता हो जाती है। मतलब वो बहुत ही ज़्यादा सफाई करने लगते हैं, बहुत ही ज़्यादा हाथ धुलने लगते हैं बार बार, या उनको गंदगी से बहुत ही ज़्यादा चिढ़ हो जाती है। वो रोड पर भी बहुत ज़्यादा संभल कर चलते हैं, कहीं कीचड़ लग जाए तो उससे भी बहुत ही ज़्यादा परहेज करते हैं। वो इस चीज़ से डरते हैं कि कहीं वो गंदे ना हो जाएं, कहीं उनमें कीटाणु ना आ जाएं। तो ऐसे लोग बार बार नहाते हैं या फिर नहाने में बहुत ज़्यादा समय लगाते हैं। और तो और दूसरी समस्या बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ जाती है कि गंदे कपड़ों के साथ वो अपना साफ़ कपड़ा भी नहीं टांगते। उन्हें लगता है कि उनका साफ़ कपड़ा इस गंदे कपड़े के द्वारा गंदा हो जाएगा। उन्हें गंदगी से बहुत ही ज़्यादा परहेज होने लगती है। वास्तव में उन्हें पता होता है कि हर जगह गंदगी नहीं है, फिर भी वो ना चाहते हुए भी इन चीज़ों को करते हैं, ना चाहते हुए भी वो बार बार हाथ धुलते हैं। तो दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके टाइप टू की, जो कि है परफेक्शन OCD.
इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें इससे जो पीड़ित व्यक्ति होता है वो हर चीज़ में परफेक्शन ढूंढने लगता है। मतलब उसे हर चीज़ परफेक्ट चाहिए, वेल क्लीन्ड चाहिए, वेल मैनर्ड में चाहिए। मतलब वो अपने बिस्तर को बिल्कुल अरेंज करके रखते हैं, अपना गिलास या जो भी है बिल्कुल उसको एक अरेंजमेंट में रखते हैं, बिल्कुल साफ़ सुथरा और बिल्कुल एक अरेंज ऑर्डर में। अगर उसके पास कोई पेंसिल बॉक्स है तो उसको भी बहुत ही ज़्यादा अरेंजमेंट में लगाते हैं, या अपने हिसाब से ही एक अरेंजमेंट तैयार करते हैं, या तो उसके कलर के बेसिस पे या उसकी हाइट के बेसिस पे, यानी पहला छोटा फिर उससे बड़ा उससे बड़ा, मतलब वो अरेंजमेंट में हर चीज़ को लगाते हैं। और अगर उनका ये अरेंजमेंट बिगड़ जाता है तो उन्हें बहुत ही ज़्यादा ऑब्सेस्ड फील होने लगता है, उन्हें डर लगने लगता है कि कहीं इसके कारण मेरे साथ कुछ बुरा ना हो जाए, अगर ये अरेंजमेंट बिगड़ा तो इससे कहीं मेरे ऊपर कोई बहुत ही बुरा असर ना पड़े, इस चीज़ का डर उनके अंदर बस जाता है। तो वो हर चीज़ को अरेंजमेंट में ही लगाते हैं। इवन कभी-कभी तो क्या होता है कि अगर आपसे गलती से इनके ऑर्डर्स बिगड़ जाएं तो ये बहुत ही बेरुखी और चिड़चिड़ेपन से आपसे पेश आते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके टाइप थ्री की, जो कि है डाउट एंड हार्मफुल। इसमें क्या होता है कि इसमें इंसान को बार-बार डाउट्स होने लगते हैं, वो बार-बार रीचेकिंग करता है हर एक चीज़ को लेकर। मान लीजिए उसने दरवाजे में ताला डाला है, फिर वो बार-बार रीचेक करेगा कि वो ताला सही से पड़ा है कि नहीं। मतलब उसे पता होता है कि वो ताला सही से पड़ चुका है, मैंने उसे बंद किया है, ये पता होने के बाद भी वो बार-बार रीचेक करता है। उसे लगता है कि ऐसा ना हो कि खुला रह गया हो। और काफ़ी बार क्या होता है कि ये अपने मन में पैटर्न बना लेते हैं कि हमें एक बार चेक करना है, पांच बार चेक करना है या सात बार चेक करना है। अपने मन में ही कुछ सगुन अपसगुन गिनती मान लेते हैं और फिर उसी हिसाब से वो चेक करते हैं। और काफ़ी बार तो ये अपने मन में एक पैटर्न क्रिएट कर लेते हैं कि इतने इतने की पेयर में ही हमें चेक करना है। और उन्हें लगता है कि अगर हम इतने बार में चेक नहीं करेंगे तो उनके साथ कुछ बुरा हो जाएगा, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट। और दोस्तों इसमें और भी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं कि जैसे इंसान बार बार किसी काम को रिपीट करता है। मान लीजिए उसने एक गिलास को रख दिया, उसे पता है कि वो गिलास उसने सही से रख दिया है, फिर वो वो उसे बार बार छुएगा, मतलब बार बार उसे छूता है। उसे पता है कि वो सही से रखा जा चुका है, लेकिन फिर भी वो उसे बार बार टच करता है। कब तक वो टच करता है? जब तक उसको सेटिस्फेक्शन नहीं मिल जाता, जब तक उसे ये फील नहीं होता कि हाँ अब सब ठीक है। उसे लगता है कि अगर मैं ऐसा नहीं करूँगा तो मेरे साथ कुछ बुरा हो जाएगा। अब हम दोस्तों बात करते हैं टाइप फोर की, जो कि है फॉरबिडन थॉट्स। मतलब इसमें हमें अनवांटेड थॉट आने लगते हैं, इसमें अलग अलग बुरे थॉट्स आने लगते हैं। वो थॉट्स या तो रिलीजियस हो सकते हैं या आपने किसी आदरणीय व्यक्ति जिसको आप आदरणीय मानते हो उसको लेकर हो सकते हैं, या किसी भी चीज़ को लेकर हो सकते हैं जिसको आप आदर करते हो, जिसका आप अपने दिल से रिस्पेक्ट करते हो, वो उसको लेकर बुरे थॉट्स आपके मन में आते हैं। मतलब आपका मन अचानक से उसे बुरा बोल देगा, आप बुरा नहीं बोलना चाहते हैं उसमें, लेकिन आपका मन अचानक से बोल देता है, जिससे इंसान को गिल्ट महसूस होने लगता है और वो इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए अपने मन में ही माफ़ी मांगता रहता है बार बार। इसी का एक पार्ट है रिलीजियस OCD. इसमें आपको अपने धार्मिक चीज़ों को लेकर बुरे थॉट्स आ जाते हैं। मतलब आप किसी भी धर्म में हो, किसी भी जाति या किसी भी संप्रदाय में हो, मतलब आप जिस धर्म का आदर करते हो या जिस पवित्र स्थली का आप आदर करते हो, उसको ही लेकर आपके मन में बुरे विचार आ जाते हैं। आपका मन सडनली अचानक से कुछ बुरे थॉट्स आपके मन में भेज देगा, जैसे कि या तो कुछ गाली भेज देगा या फिर कुछ अचानक से बहुत ही अलग किस्म की थॉट्स जो कि बहुत गलत हो, जो आपका मन एक्सेप्ट ना करे। और जब इंसान के मन में ऐसे थॉट्स आते हैं तो इंसान का मन बहुत ही ज़्यादा विचलित हो जाता है कि वो उस चीज़ का बहुत ही ज़्यादा आदर करता है और ना चाहते हुए भी उसका मन उसकी नहीं सुन रहा है, ना चाहते हुए भी उसका मन अचानक से गाली दे देता है या कुछ बुरे शब्द बोल देता है या कुछ बुरी इमेजिनेशन करा देता है। तो इंसान इस चीज़ को लेकर बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाता है। दोस्तों, इस चीज़ में या तो इंसान बहुत ही ज़्यादा धार्मिक हो जाता है या धार्मिक चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा अलग थलग रहने लगता है, या तो अपनी धार्मिक स्थलों से बचने की कोशिश करता है या उन लोगों से या उन चीज़ों से बचने की कोशिश करता है जिसका वो आदर करता हो, क्योंकि उसे डर रहता है कि कहीं मैं कुछ बुरा ना बोल दूँ, कहीं मैं कुछ बुरा ना सोच लूँ। वो इस चीज़ से डर के कारण वो अलग थलग रहने लगता है। तो दोस्तों, ये OCD के फोर टाइप्स हैं। दोस्तों, वैसे तो OCD अलग अलग प्रकार से इंसान के मन पर अटैक करती है, अलग अलग रूप लेकर बार बार आ जाती है। आप काफ़ी बार समझ भी नहीं पाते कि ये जो फीलिंग आपके अंदर आ रही है या जो विचार आपके अंदर आ रहा है ये OCD है, ये OCD की तरफ से है, आप नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि OCD में इंसान का दिमाग अलग अलग प्रकार के ऑब्सेशंस बनाता रहता है, अलग अलग प्रकार की थिंकिंग करता रहता है। तो इस चीज़ को डिफ्रेंशिएट करना काफ़ी मुश्किल होने लगता है इंसान के लिए कि ये OCD है या कुछ और। पर दोस्तों देखा जाए तो इन चार टाइप्स से ही विचार क्रिएट होते हैं, मतलब इसकी हर एक कैटेगरी में अलग अलग प्रकार की कैटेगरी बनी हुई है। तो अब हम दोस्तों बात करते हैं क्या इसका कोई इलाज है? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल इसका इलाज है। इसका इलाज बहुत ही आसानी से हो जाता है। इसका इलाज आप घर बैठे खुद से कर सकते हो। दोस्तों वास्तव में जो मानसिक समस्याएं होती हैं, जो मेंटल डिसऑर्डर्स होते हैं, इनका इलाज आप खुद से ही कर सकते हो। मतलब आप किसी प्रकार का मेंटल डिसऑर्डर हो तो उसको आप अगर चाहो, अगर अपनी इच्छा शक्ति जगा लो तो आप खुद से ही उनको ट्रीट कर सकते हो, बिना किसी साइकोलॉजिस्ट के, बिना किसी डॉक्टर के। तो दोस्तों ये बिल्कुल ही संभव है और ऐसा होता है। और दोस्तों चाहे तो आप इसके लिए किसी साइकोलॉजिस्ट को भी दिखा सकते हैं। साइकोलॉजिस्ट, हिप्नोथेरेपी और कुछ ऐसी थेरेपीज़ होती हैं जिनका यूज़ करके OCD को पूरी तरह से ठीक कर देते हैं। तो दोस्तों अभी हमने जो OCD के चार टाइप्स को जाना, अगली वीडियोस में एक एक करके इस पर वीडियोस आएंगी, इन सभी OCD के बारे में हम डिटेल से बात करेंगे और साथ ही साथ उनका ट्रीटमेंट क्या है, उनका इलाज क्या है, घर बैठे कैसे उनका इलाज हो सकता है, अपने खुद से ही आप उसका इलाज कैसे कर सकते हो, इसके बारे में एक बेहतर डिटेल्ड वीडियो आपको मिलेगी। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि दोस्तों ये एक ऐसी समस्या है जिसमें इंसान को खुद ही नहीं पता रहता कि उसे कोई समस्या है, मतलब इसमें इंसान समझ भी नहीं पाता कि उसे कोई मेंटल डिसऑर्डर भी है। तो दोस्तों इस वीडियो को हर किसी तक पहुंचाएं ताकि लोग इस समस्या से निकल सकें। सो स्वस्थ रहें, मस्त रहें, टेंशन, तनाव और एंजाइटी से दूर रहें। नमस्कार, जय हिंद।